One two three start. Hello friends and welcome to our channel. Friends, आज से हम शुरू करने जा रहे हैं वीडियो सीरीज़ calculus, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है हमारा Maths का, और उसकी शुरुआत होती है आपको पता ही है limits से। और ये Part-1 है, आगे भी बहुत सारे पार्ट्स इसके रिलेटेड आएंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, टुडेज टॉपिक, वो क्या है? Introduction and history of calculus and intuitive idea of limit. Limit का आइडिया क्या है वो जानेंगे, और इंट्रोडक्शन और थोड़ा बहुत history के बारे में जानेंगे calculus के बारे में। आप बोलेंगे क्यों, तो मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि history के बारे में भी आपको पता होना चाहिए थोड़ा बहुत, कि ये जो calculus जो इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिसका वाइड स्प्रेड एप्लीकेशन है, उसका history क्या है, तो वो भी आज जानेंगे। तो let's start. Calculus is a Latin word meaning a small stone use for counting. Calculus क्या है? वो लैटिन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है small stone use for counting. Calculus is a study of change in the way that geometry is study of shape and algebra is a study of operations and their applications to solving equation. Calculus क्या है कि वो स्टडी ऑफ चेंज है, बदलाव के बारे में स्टडी है। In the way that geometry is study of shapes, geometry का स्टडी ऑफ शेप्स है, and algebra is the study of operations, plus minus वो सब ऑपरेशंस के बारे में स्टडी है, and their application to solving equations. तो ऐसे ही calculus है जो चेंज के बारे में बात करता है। And calculus has wide spread application in science, economics and engineering. Calculus का बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है साइंस में के फील्ड में, इकोनॉमिक्स के फील्ड में और इंजीनियरिंग के फील्ड में। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो थोड़ा बहुत history के बारे में जान लेते हैं। history क्या है? The ancient period saw some of the ideas that led to integral calculus. Integral calculus क्या है कि integration के रिलेटेड, जो limits के बारे बाद कंटिन्यूटी आएगा, फिर diffrentiation आएगा, फिर उसके बाद limits आएगा। तो एंशिएंट पीरियड में थोड़ा बहुत ये इंटीग्रल कैलकुलेशन के बारे में बात हुई थी। The calculations of volumes and areas by integral calculus. Integration का आपको पता है कि एप्लीकेशन क्या है integration का, कि कैलकुलेशन करना है एरिया के बारे में, वॉल्यूम के बारे में। तो calculation volumes and areas by integral calculus can be found in Egyptian Moscow papyrus. Egyptian Moscow papyrus में हमको मिलता है calculation volumes and areas by integral calculus. From the age of Greek mathematician Eudoxus use the method of exhaustion which prefigures the concept of the limit to calculate areas and volumes. Greek mathematics Eudoxus जो था वो मेथड ऑफ एग्जॉशन यूज करता था। वो क्या है, कुछ नहीं, concept of limit to calculate areas and volumes. फिर आर्किमिडीज ने उस आइडिया को ज़्यादा डेवलप किया। ये कब की बात है कि 287 टू 212 बीसी के बारे में।
और कोई भी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट और इंडियन इंडियन मैथमेटिशियन का कोई हाथ ना वैसा बन ही नहीं सकता। तो ब्रह्मगुप्ताज युक्ति भाषा is considered to be the first book on calculus. Brahmagupta का जो युक्ति भाषा है वो calculus का पहला बुक माना जाता है। Bhaskaracharya was a pioneer on some principles of differential calculus. Differential calculus के सम प्रिंसिपल्स पे वो पायनियर थे। He studied Rolle's mean value theorem. जब आप कंटिन्यूटी हम जब पढ़ेंगे limits के बाद तो ये आएगा लोम्स रोल्स मीन वैल्यू थ्योरम, उनको उसने uh, उन्होंने स्टेट किया था भास्कराचार्य ने। In his book Siddhanta Shiromani we find elementary concept and of mathematical analysis and infinitesimal calculus. उनकी जो किताब है सिद्धांत शिरोमणि में, उसमें हम कॉन्सेप्ट ऑफ मैथमेटिकल एनालिसिस के बारे में जानने को मिलता है और इनफाइनाइटेसिमल calculus के बारे में जो इनफाइनाइट से रिलेटेड है। फिर Leibniz and Newton are both credited with the invention of calculus. Leibniz और न्यूटन दोनों को क्रेडिट दिया जाता है calculus के इन्वेंशन के रिलेटेड। लिबनिट्स लिबनिट्स जो थे उन, उन्होंने स्टार्ट किया था इंटीग्रल कैलकुलेशन से, calculus से, और न्यूटन ने जो स्टार्ट किया था वो था diffrentiation से। The name calculus use was given by Leibniz. ये जो वर्ड calculus है वो लिबनिट्स ने दिया था। In the nineteen century calculus was put on a much rigorous footing by Cauchy, Riemann and Weierstrass. Nineteenth century में इसके बारे में बहुत काम हुआ calculus के बारे में, और इसमें जो मेजर रोल जिसने अदा किया हुआ था कॉशी, रीमान एंड वेस्ट्रास। जो एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन है limit का, वो किसने दिया था? वेस्ट्रास ने दिया था, जो आगे आएगा। The modern notation limit x tends to x zero was given by Hardy in 1908। ये जो हम नोटेशन जो आज हम यूज़ करते हैं वो किसने किसने दिया था? हार्डी ने दिया था 1908 में। तो आइडिया ऑफ limit के आत, पे आते हैं। Before giving definition we will get intuitive idea of limit. Formal definition के पहले हम थोड़ा limit के बारे में आइडिया देंगे, limit के बारे में थोड़ा जनरल डिस्कशन करेंगे। Limit of function is the ultimate value of a function if it exists. Limit जो है वो कोई फंक्शन का अल्टीमेट वैल्यू होता है अगर वो एग्जिस्ट होता है। When variable changes continuously in the domain and goes nearer and nearer to a specific value. कोई एक वैल्यू के करीब कोई फंक्शन जाता रहता है, जाता रहता है और उसका जो अल्टीमेट वैल्यू होता है उसको हम limit कहते हैं। इसको समझने के लिए एग्जाम्पल लेते हैं जिसके आप जैसे ये कॉन्सेप्ट को आप आसानी से समझ जाएंगे। एग्जाम्पल क्या लेते हैं कि limit of f of x is equal to three x plus two when x approaches one is written as. एक फंक्शन ले लेते हैं, वो क्या है थ्री एक्स प्लस टू, और उसका हमको limit फाइंड करना है व्हेन एक्स अप्रोचेज वन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है अप्रोचेज वन। अप्रोचेज का मीनिंग, अप्रोच का मीनिंग क्या होता है कि उसकी तरफ जाना।
इसका मीनिंग ये नहीं है कि एक्स वन हो गया, एक्स वन की तरफ जा रहा है। अब आपको पता है नंबर लाइन में, अगर ये रियल नंबर लाइन है और यहाँ पे वन है, तो वन की तरफ जाने के लिए दो रास्ते हमारे, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड से, ये हमारा राइट हैंड साइड से, दोनों साइड से मैं वन की तरफ आ सकता हूँ। यहाँ पे क्या होगा, वन से छोटी वैल्यू होगी, यहाँ पे क्या होगा, वन से बड़ी वैल्यूज होगी। इसको हम वन माइनस कहते हैं। इस तरह लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करने को हम वन माइनस कहते हैं और राइट हैंड साइड से अप्रोच करने के लिए जो हम करते हैं उसको हम वन प्लस बोलते हैं। तो ये फंक्शन है हमारा, एक्स के हम वैल्यूज पुट करते जाते हैं, लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करते हैं। तो एक्स पॉइंट नाइन लेंगे अगर इसमें, इस फंक्शन में एक्स पॉइंट नाइन लेंगे तो हमको वैल्यू मिलेगा फोर पॉइंट सेवन। फिर अगर पॉइंट नाइन नाइन लेंगे तो फोर पॉइंट नाइन सेवन, फिर पॉइंट नाइन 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 लेंगे तो फोर पॉइंट नाइन नाइन सेवन, फिर पॉइंट नाइन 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 लेंगे तो four point nine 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 seven. तो अब देख रहे हैं आप कि हम वन की तरफ जा रहे हैं पर वन नहीं हो रहा। जितना आप, आप वन की करीब जाते हैं, ज़रा अप्रोच कर रहे हैं वन को, पर वन नहीं हो रहा। और उसका ही हमको काम है, limit में हमको जानना ही वो है कि जब एक्स जो है वन, वन को अप्रोच करेगा तो फंक्शन की वैल्यू क्या होगी। इसमें आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि जब हम वन को लेफ्ट हैंड साइड से है x tends to one minus की जो हम limit फाइंड कर रहे हैं तो फोर पॉइंट सेवन, फिर फोर पॉइंट नाइन सेवन, फिर four point nine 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 seven, फिर four point nine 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 seven. तो मतलब इसका मीनिंग क्या होगा कि एक्स limit की वैल्यू क्या है, फाइव है। When x is approaches x tends to one minus. वैसे ही हम, हम, अ, वन को पॉजिटिव साइड, वन प्लस से भी, मतलब राइट हैंड साइड से भी अप्रोच कर सकते हैं। उसका मीनिंग क्या हुआ, क्या वन पॉइंट वन जो थोड़ा वन से दूर है, फिर one point zero one, one के और करीब आया, one point zero zero one, one के और करीब आया, one point zero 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 one, ऐसे बहुत हम करीब जा सकते हैं वन के। तो तब क्या हो रहा है देखते हैं। अगर जब हम, आ, एफ ऑफ एक्स में एक्स को वन पॉइंट वन लिखेंगे तो हमारा आंसर आएगा फाइव पॉइंट थ्री। अगर वन पॉइंट ज़ीरो वन रखेंगे तो five point zero three, one point zero zero one रखेंगे तो five point zero zero three, one point zero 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 one रखेंगे तो five point zero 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 three. तो आप देखेंगे दोनों साइड से जब हम वन को अप्रोच करते हैं, वन माइनस से या वन प्लस से, हमारा वैल्यूज जो है वो है फाइव ही है। इंसिडेंटली एफ ऑफ वन जब हम पुट करेंगे, हम इसमें तो क्या बात करें टेबले इस टेबुलेशन में कि हम वन को अप्रोच कर रहे हैं, तो अगर हम वन रख भी दे एफ ऑफ एक्स में तो क्या हो रहा है कि थ्री इंटू वन मतलब three plus two is equal to five. तो एफ ऑफ वन रखने से भी हमको फाइव मिल रहा है, पर दिस इज़ नॉट नेसेसरी. ये नेसेसरी नहीं है कि ऐसा ही हर बार होगा। क्यों ऐसा स्टेटमेंट रहा है इसको हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे, क्योंकि और एग्जांपल्स के बारे में हम चर्चा करेंगे तब आपको ये जो चीज़ है वो क्लियर हो जाएगी। अब अभी इसमें ही कंटिन्यू करते हैं। If limit of f of x when x tends to a minus and limit of f of x when x tends to a plus exist, ये दोनों limit एग्जिस्ट करती है and are equal, we can say that limit x, uh, limit of f of x when x tends to a exist. ये इस limit को एग्जिस्ट करने के लिए f, uh, limit of f of x when x tends to a, उसके लिए दोनों limit एग्जिस्ट होनी चाहिए। क्या limit of f of x when x tends to a minus, left hand side से जब अप्रोच करेंगे ए को या राइट हैंड साइड से जब ए को अप्रोच करेंगे, दोनों की वैल्यू एग्जिस्ट होनी चाहिए और इक्वल भी होनी चाहिए, तो ही हम बोल सकते हैं कि पर्टिकुलर फंक्शन का limit एग्जिस्ट होता है उस स्पेसिफिक पॉइंट पे। N is in is equal to, ये जो limit है वो किसके इक्वल किसके बराबर होगा, या तो x tends to a minus f of x या limit of f of x when x tends to a plus. तो ये जो limit है या तो इस वैल्यू के बराबर होगा या तो इस वैल्यू के बराबर होगा। limit जो है हमारा when, uh, limit of f x when x tends to a exist होता है और वो जो है वो इसके या इसके बराबर होगा। इस एग्जाम्पल को ग्राफिकली भी देखते हैं। ये हमने मैंने ग्राफ दूंगा, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और ये हमारा ग्राफ किसका है, y is equal to three x plus two, और ये वन है। एक्स की वैल्यू जब वन है तो हमको आंसर क्या मिल रहा है, फाइव, बराबर है फाइव। अब आप देखें कि जब, जब मैं वन को अप्रोच कर रहा हूँ यहाँ से या वन, वन को अप्रोच कर रहा हूँ यहाँ से, मतलब ये वन माइनस या one plus, right hand side या लेफ्ट हैंड साइड, दोनों से जब अप्रोच कर रहा हूँ तो मैं किस वैल्यू पे अप्रोच कर रहा हूँ, फाइव पे अप्रोच कर रहा हूँ। तो ग्राफिकली भी आप देख सकते हैं कि जब मैं वन को अप्रोच कर रहा हूँ दोनों साइड से तो मेरा जो वैल्यू है वो वन और फाइव, मतलब मुझे ये वैल्यू मिल रही है। मतलब बाय ग्राफ भी आप देख सकते हैं कि limit of f of x मतलब three x plus two when x tends to one is equals to five, graphically भी आपने देख सकते हैं। सो ये तो हमने आइडिया ऑफ limit का पहला एग्जाम्पल, इसके रिलेटेड हम बहुत सारे एग्जाम्पल नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। अ, थोड़ा बहुत करके जाएंगे जिससे आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो और आपको अच्छे से समझ में आए और मैं अच्छे से डिटेल में वीडियो बना सकूं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, और नेक्स्ट वीडियो के लिए, नेक्स्ट पार्ट के लिए ज़रूर राह देखिएगा। Thank you very much.